हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Bangloo Engineers में। Estimation एंड Costing का ये हमारा सेकंड वीडियो है। फर्स्ट वीडियो में हम लोगों ने कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस देखी थी, टर्म्स देखी थी, कुछ वैल्यूज़ हमने देखी थी जो कि हमें डायरेक्टली यूज़ करनी पड़ती है, और हमने Types of estimate को लिस्ट आउट कर दिया था। आज हम एक एक estimate को समझने की कोशिश करेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, उनके न्यूमेरिकल्स भी सॉल्व करेंगे। तो जैसे कि हमने लिस्ट आउट किया था, ये टोटल नौ टाइप के एस्टिमेट्स हमने लिस्ट आउट किए थे। तो हम सबसे पहले शुरू करते हैं Preliminary estimate से। अब Preliminary estimate को अप्रॉक्सीमेट, एब्स्ट्रैक्ट या रफ estimate भी कहते हैं। अब यहाँ पे रफ वर्ड जो होता है, रफ समझ में आता है ना, हम रफ कॉपी यूज़ करते हैं फिर उसका फेयर बनाते हैं। ऐसे ही जो estimate होता है, पहले हम रफ estimate बनाते हैं एवरेज मतलब अप्रॉक्सीमेट वैल्यू के साथ, उसके बाद फिर हम उसका फेयर वर्क करते हैं Detailed estimate में। तो जो Preliminary estimate होता है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल के लिए Preliminary estimate रिक्वायर्ड होता है। ये पॉइंट याद रखना है ना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो इसलिए हमें बनाना पड़ता है Preliminary estimate. Preliminary estimate में जितनी भी वैल्यूज़ होती हैं, जो भी अमाउंट हम फीड करते हैं वो क्या होता है, एक अप्रॉक्स वैल्यू होती है, है ना, एग्जैक्ट वैल्यूज़ नहीं होती है। या तो हम किसी प्रीवियस जो प्रोजेक्ट होता है उसका रेफरेंस लेके हम Preliminary estimate तैयार कर लेते हैं, जो कि लाइक उसकी लोकेशन सेम वही है, या फिर वो एरिया वही है, या फिर जो कंस्ट्रक्शन यूज़ हुआ है वो सेम है। मतलब बहुत सारी जो प्रॉपर्टीज़ है वो यदि मैच हो रही है प्रीवियस प्रोजेक्ट के साथ, तो हम प्रीवियस प्रोजेक्ट के जो अमाउंट्स है, कॉस्ट है, वो हम रिफ़र कर सकते हैं, रेफरेंस ले सकते हैं उनसे हमारा नए प्रोजेक्ट के estimate बनाने के लिए, ठीक है। Then साथ ही साथ क्या होता है कि जो Preliminary estimate होता है उसमें सब कुछ काउंटेड होता है। क्या क्या, जैसे कि लैंड की कॉस्ट हो गई, जो आ, उस पर्टिकुलर रीजन में हम रोड बनाने वाले हैं, रोड कहाँ पे बनाएंगे हम, जब हमारी कॉलोनी डेवलप करेंगे ना तो उस कॉलोनी के इंटरनल के लिए हम रोड बनाएंगे, ठीक है, वहाँ पे रोड का नेटवर्क होगा। हम हम यदि कोई रेसिडेंशियल पर्पज़ के लिए बना रहे हैं, मतलब खुद का घर बना रहे हैं, तो वहाँ पे हम रोड कंस्ट्रक्ट नहीं करेंगे, वो म्यूनिसिपैलिटी का काम है। बट इन केस आप एक कॉलोनी डेवलप कर रहे हो, एक कॉलोनी मतलब एक सोसाइटी डेवलप कर रहे हो वहाँ पे, तो वहाँ पे आपको क्या करेगा, इंटरनल आपको रोड्स देने पड़ेंगे कॉलोनी के अंदर में अलग अलग एमिनिटीज़ पे जाने के लिए, ठीक है। फिर वहाँ पे यदि कॉलोनी डेवलप है तो वहाँ पे आपको इलेक्ट्रिफिकेशन देना पड़ेगा, वाटर सप्लाई देना पड़ेगा, ठीक है। तो वो सारी क्या होती है उसमें इंक्लूडेड होती है। जैसे हमने देखा था ना लास्ट में कि हम direct contingencies, work charge establishment, electrification, water supply, sewage treatment, वो सारी चीज़ें हम उसमें ऐड करेंगे एज अ परसेंटेज वैल्यू, ठीक है।
तो ये चीज़ें होती है। अब कुछ इंपॉर्टेंट अलग अलग स्ट्रक्चर के लिए जो Preliminary Estimate की मेजरमेंट या यूनिट्स होती है वो अलग अलग होती है। तो यहाँ पे हमने उसको लिस्ट आउट किया है। हमने क्यों लिस्ट आउट किया है? क्योंकि एग्ज़ाम में ये डायरेक्टली पूछा जाता है, ठीक है, कि उसकी मेजरमेंट यूनिट क्या होती है या फिर Preliminary Estimate में उसकी वैल्यूज़ क्या होती है। इनकेस आपको क्यों न्यूमेरिकल क्वेश्चन दे दिया, अब आपको Estimate बनाना तो आता है बट आपको पता नहीं ना कि ये वाली जो स्ट्रक्चर है इसके लिए क्वांटिटी कैसे किस यूनिट में मेज़र की जाती है। तो इसलिए हमने यहाँ पे लिस्ट आउट कर लिया कि डायरेक्टली हम क्या लेते हैं। तो जैसे हमारा बिल्डिंग का वर्क चलता है, अब बिल्डिंग में वो रेसिडेंशियल बिल्डिंग भी हो सकती है, वो कमर्शियल बिल्डिंग भी हो सकती है, ठीक है। तो उसमें क्या करते हैं, यूनिट बेसिस के हिसाब से हम Estimate बनाते हैं। यूनिट बेसिस के हिसाब से बना सकते हैं। यूनिट मतलब क्या होता है कि रूम्स को ले सकते हैं हम, कितने रूम्स हैं उसमें, है ना, तो क्या क्या फैसिलिटीज़ है उस हिसाब से बना सकते हैं, या फिर Plinth एरिया के हिसाब से बना सकते हैं, क्यूबिकल कंटेंट के हिसाब से बना सकते हैं, या फिर अप्रॉक्सीमेट क्वांटिटी के हिसाब से। तो ये तीनों मेथड अभी हम आगे देखने वाले हैं। तो नेक्स्ट होता है रोड एंड हाईवे का। यदि प्रोजेक्ट है आपका, हाईवे का प्रोजेक्ट है, तो उसमें क्या होगा, पर किलोमीटर के हिसाब से, मतलब कितना स्ट्रेच है, कितना किलोमीटर की रोड है, उसकी विड्थ क्या है, थिकनेस क्या है, है ना, जो मेटल आप यूज़ कर रहे हो उसमें, तो उसके हिसाब से रोडवे और हाईवेज़ का जो होता है कंस्ट्रक्शन होता है। अब यहाँ पे हाईवे लिखा है, रेलवे भी इसी में आएगा, ठीक है, इसमें ऐड नहीं है, बट रोड्स, हाईवेज़ और रेलवे का जो भी ट्रांसपोर्टेशन वाला वर्क है वो हमारा क्या होता है, पर किलोमीटर के हिसाब से होता है। इरीगेशन चैनल्स जो हम बनाते हैं, जो हमारी आर्टिफिशियल कैनाल चैनल्स होती हैं जो कि इरीगेशन के पर्पज़ के लिए डेवलप की जाती है, उनकी लाइनिंग वगैरह की जाती है, ठीक है, तो वो या तो पर किलोमीटर के बेसिस पे हम कर सकते हैं, या फिर कितना एरिया उसके अंडर में आता है उस पर्टिकुलर कैनाल चैनल के अंदर, सराउंड में कितना एरिया आता है, मतलब कितने एरिया को वो इरीगेट करती है, कमांडेड एरिया, उसके हिसाब से हम उसका Estimation करते हैं। फिर नेक्स्ट आता है ब्रिज एंड कलवर्ट्स। तो ब्रिज एंड कलवर्ट जो होते हैं उनका स्पान कितना है, रनिंग मीटर में उनका स्पान कितना है, उसकी बेसिस पे उनकी Costing हम करते हैं, Estimation हम बनाते हैं, ठीक है। बहुत बार क्या होता है कि जो स्ट्रक्चर होता है फाउंडेशन की वजह से उसकी कॉस्ट भी वेरी करती है। फाउंडेशन, क्योंकि फाउंडेशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है किसी भी स्ट्रक्चर के लिए, और फाउंडेशन डिपेंड करती है वहाँ की सॉइल पे, है ना, तो वहाँ की सॉइल कंडीशन कैसी है, इनके सॉइल जो होती है उसकी बियरिंग कैपेसिटी कम है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा उसमें डिज़ाइन प्योर वगैरह यूज़ करना पड़ेगा, डीप फाउंडेशन यूज़ करनी पड़ेगी जिसमें कि कॉस्ट ज़्यादा आएगी। और यदि आपकी सॉइल जो है उसकी बियरिंग कैपेसिटी अच्छी है, हार्ड स्ट्रेटा जल्दी मिल जा रहा है वहाँ पे, तो हमें ज़्यादा डीप में कंस्ट्रक्शन करने की ज़रूरत नहीं है, तो उसकी कॉस्ट कम हो जाएगी। तो बहुत बार इस वजह से भी कॉस्ट जो होती है वो डिफ़र कर जाती है।
Then next होता है सीवरेज एंड वाटर सप्लाई। तो ये होते हैं पर कैपिटा डिमांड के हिसाब से, मतलब कितनी पॉपुलेशन उसको सर्व कर रही है, ठीक है। मतलब यदि वाटर सप्लाई कर रहे हो तो कितनी पॉपुलेशन उस वाटर का यूज़ कर रही है, उस हिसाब से उस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर को हम डिज़ाइन करेंगे, ठीक है, और उसका कॉस्ट निकालेंगे। तो इस टाइप से हम देखते हैं कि इनकी अलग अलग यूनिट्स होती है जो कि हम Estimation में यूज़ करते हैं। देन नेक्स्ट होता है Plinth एरिया Estimate. अब जैसे कि मैंने बताया था कि Plinth एरिया Estimate एक Preliminary Estimate के अंडर में ही आता है, उसी का एक टाइप है। तो Plinth एरिया Estimate में क्या होता है कि जो प्रीवियस कोई बिल्डिंग होती है या फिर सराउंडिंग में यदि ऐसी कोई बिल्डिंग बनी हुई है जो कि आपका जो प्रोजेक्ट है उससे बहुत ज़्यादा कोरिलेट हो रही है, मतलब एज it same हो सकती है, Plinth एरिया उसका सेम हो सकता है, तो हम क्या कर सकते हैं, उस बिल्डिंग का पता करेंगे कि उस बिल्डिंग में कितनी कॉस्ट लगी है Plinth एरिया में, तो उसी कॉस्ट के हिसाब से हम अपने प्रोजेक्ट के लिए भी कॉस्ट निकाल लेंगे, ठीक है, उसके लिए भी। तो ये क्या होता है Plinth एरिया बेसिस पे। तो डायरेक्टली क्या करेंगे, फॉर एग्जांपल जैसे हमने यहाँ पे लिखा हुआ है कि किसी लोकेलिटी में जो है Plinth एरिया का जो हमारा पास अवेलेबल है वो हंड्रेड स्क्वायर मीटर का Plinth एरिया अवेलेबल है। देन वहाँ का जो रेट है उस एरिया में रेट कितना चल रहा है, टू थाउजेंड पर स्क्वायर मीटर का रेट चल रहा है। तो हमारे पास एस्टिमेटेड कॉस्ट क्या हो जाएगी उसकी, तो hundred into two thousand multiply कर देंगे तो हमारे पास हो जाएगा टू लाख कॉस्ट हो जाएगी उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए। तो इस तरह से हम डायरेक्टली निकाल सकते हैं। एंड ध्यान रखने की बात यह है कि Plinth एरिया में क्या क्या काउंट होता है। तो Plinth एरिया, पहले तो Plinth एरिया होता क्या है ये दे, देखो, यदि आपने पढ़ा होगा बिल्डिंग ड्राइंग वगैरह, बिल्डिंग प्लानिंग पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि जो हमारा फ्लोर लेवल होता है उसकी एक्सटर्नल जो मेजरमेंट होती है, एक्सटर्नल वॉल्स की जो हमारी डायमेंशंस होती है वो हम काउंट करते हैं फ्लोर लेवल तक और उसी को हम Plinth एरिया बोलते हैं, ठीक है। मतलब जब बिल्डिंग ड्राइंग वगैरह देखेंगे आप तो अलग जो हमारी यूज़ होती है टर्म्स, एक होता है प्लॉट एरिया, फिर होता है बिल्टअप एरिया या फिर कंस्ट्रक्शन एरिया बोलते हैं उसको, फिर उसी में Plinth एरिया आ जाता है, तो अलग अलग होता है। तो Plinth एरिया सिंपली क्या होता है कि हमने लिखा है area covered by external dimension of building at the floor level. Floor level पे जो हमारा एक्सटर्नल वॉल्स ने कवर करके रखा है वो डायमेंशंस हमारी Plinth एरिया में आएंगे। अब Plinth एरिया में क्या क्या इंक्लूडेड नहीं होगा, तो उसमें हमारे जो ओपन एरियाज होंगे, कोर्ट यार्ड्स वगैरह होंगे, वो उसमें इंक्लूडेड नहीं होंगे। मतलब जब हम यदि उसका Estimate बनाएंगे तो हम कोर्ट यार्ड और ओपन एरियाज़ का कॉस्ट उसमें ऐड नहीं कर सकते, ठीक है। एंड दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि जब हम Plinth एरिया Estimate का यूज़ करते हैं, मेथड का यूज़ करते हैं Estimate निकालने के लिए, तो वहाँ पे क्या होता है, हर फ्लोर के लिए यदि हमारी मल्टी स्टोरी बिल्डिंग है तो वहाँ पे क्या होता है, सेपरेट फ्लोर्स के लिए Plinth एरिया रेट लगाया जाता है, ठीक है। Ground floor, first floor, second floor, तो हर फ्लोर के लिए Plinth एरिया रेट अलग हुआ। अब चेंज कहाँ पे आएगा, ग्राउंड फ्लोर में हमारा सब स्ट्रक्चर इंक्लूडेड होता है, मतलब जो हमारी फाउंडेशन होती है उसकी कॉस्ट इंक्लूडेड होती है बट फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर में क्या रहेगा, उसमें फाउंडेशन नहीं रहेगी तो वहाँ पे उसकी कॉस्ट डिडक्ट हो जाएगी, ठीक है। मतलब हमारा जो ग्राउंड फ्लोर का जो कॉस्ट होगा वो ज़्यादा होगा as compare to first floor and second floor, ठीक है। समझ आया ये बात। थर्ड मेथड होती है क्यूब रेट कंटेंट, है ना, मतलब क्यूबिकल कंटेंट मेथड और क्यूब रेट estimate बोलते हैं इसको हम। इसमें क्या होता है कि जो हमने previous method plinth area method use की थी, उसमें हम सिर्फ क्या कर रहे हैं, स्क्वायर मीटर में हमारा फ्लोर का जो Plinth एरिया है वो मेज़र कर रहे हैं। अब उस Plinth एरिया में यदि हम बिल्डिंग की हाइट को मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब फ्लोर हाइट, बिल्डिंग हाइट नहीं, फ्लोर हाइट, हर फ्लोर की कुछ हाइट होती है, है ना, जहाँ पे कि हमारा रूफ लेवल तक जाती है वो हाइट, तो उस फ्लोर हाइट से हम Plinth एरिया को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें वॉल्यूम आ जाएगा उस पर्टिकुलर रूम का, उस पर्टिकुलर फ्लोर के लिए उसका वॉल्यूम आ जाएगा। तो उस वॉल्यूम को हम उस एरिया में जो भी कॉस्ट होगी क्यूबिकल कंटेंट में, मतलब जो सेम बिल्डिंग होगी आसपास में, या फिर हम निकालेंगे उसकी कॉस्ट, तो डायरेक्टली कॉस्ट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, उस बिल्डिंग के लिए हमें उसकी कॉस्ट मिल जाएगी, Preliminary कॉस्ट मिल जाएगी, ठीक है। तो जो हमें हाइट मेज़र करनी है वो हमें रूफ टॉप तक ही मेज़र करनी है, ठीक है। मतलब यदि हमारा ग्राउंड फ्लोर है तो ग्राउंड फ्लोर से कहाँ तक जाएगा, फ्लोर हमारा Plinth लेवल से जाएगा, जो हमारा रूफ है जिसको हम फर्स्ट फ्लोर की स्लैब भी बोलेंगे, तो वहाँ तक जाएगा, रूफ टॉप तक जाएगा, ठीक है। उसके ऊपर फिर हमारा सेकंड फ्लोर आ जाएगा तो वो सेकंड में काउंट होगा, फिर थर्ड में काउंट होगा। ऐसा सेपरेट सेपरेट फ्लोर के हिसाब से हम क्यूबिकल कंटेंट निकालते हैं। ये मेथड Plinth एरिया से ज़्यादा एक्यूरेट होती है because इसमें हमने हाइट लिया है और हाइट में क्या होता है, वॉल वगैरह भी आ जाती है, तो ये ज़्यादा एक्यूरेट होती है, ठीक है। देन और इसके साथ क्या इंपॉर्टेंट होता है इसका, क्योंकि हम सिमिलर लोकेशन में कोई सिमिलर प्रोजेक्ट है तो हम डायरेक्टली उठा सकते हैं। ये तो Plinth में, में भी कर रहे थे और क्यूबरेट में भी हम कर रहे थे, ठीक है। अब जैसे कि Plinth एरिया में कोर्टयार्ड और ओपन एरिया काउंट नहीं हो रहा था, वैसे ही यहाँ पे भी फाउंडेशन, Plinth और पैरापेट जो होता है वो काउंट नहीं करेंगे हम, ठीक है। देन जो रूफ लेवल है उसको भी हम कंसिडर नहीं करेंगे। जो पैरापेट वॉल होती है ना, जो कि रूफ पे हम बनाते हैं, वो काउंट नहीं होगी। एंड बॉटम पोर्शन में सब स्ट्रक्चर में जो हमारा फाउंडेशन और Plinth होता है वो भी काउंट नहीं होगा। इट मीन्स जो हमारा वॉल्यूम होगा वो कहाँ का होगा, above floor level, floor level से हमारी रूफ हाइट तक जो हमारा वॉल्यूम निकलेगा वही हम कॉस्ट निकालेंगे उसी के हेल्प से। द नेक्स्ट मेथड होती है approximate quantity method. Approximate quantity method में हमें ना तो Plinth एरिया लेना है ना ही क्यूबिकल कंटेंट लेना है। डायरेक्टली हमें एक रनिंग मीटर में हमारी जो वॉल्स होती है, जो भी जितनी भी हमारी वॉल होंगी पूरे प्रोजेक्ट में, उन सभी वॉल को हम रनिंग मीटर में मेज़र कर लेते हैं। देन कॉस्ट से मल्टीप्लाई कर देते हैं सराउंडिंग का जो भी हमारे पास सिमिलर प्रोजेक्ट यदि कोई अवेलेबल है तो, नहीं है तो हम खुद उसका कैलकुलेट करेंगे रनिंग मीटर में, रेट से मल्टीप्लाई करेंगे। फाउंडेशन के लिए अलग होगा, सुपर स्ट्रक्चर के लिए अलग होगा, है ना। और डायरेक्टली हम लेंथ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें उसकी कॉस्ट मिल जाएगी, ठीक है।
तो इसमें हर आइटम के लिए हमें अलग अलग निकालना पड़ेगा। यदि ब्रिक वर्क है तो उसके लिए अलग होगा, वुड वर्क है तो अलग होगा, फ्लोर फिनिशिंग है अलग होगा, यदि प्लास्टरिंग है, पेंटिंग है तो हर चीज़ के लिए क्या होगा, अलग अलग कर हम रनिंग मीटर में निकाल के उसको रेट से मल्टीप्लाई करके उसकी अप्रॉक्सीमेट कॉस्ट निकाल लेते हैं, ठीक है। Then next आता है Detailed estimate. मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है जो QSC होता है वो पूरा Detailed estimate. जो Detailed estimate रिक्वायर्ड होता है कब, जब हमें टेक्निकल सैंक्शन के लिए जाना होता है तो हमें Detailed estimate की ज़रूरत पड़ती है। Detailed estimate में हमारे पास सारी क्वांटिटी जो हमारी Detailed ड्राइंग बनी होती है तो वहाँ से हम एग्जैक्ट क्वांटिटी कैलकुलेट करते हैं। फिर उन क्वांटिटी को हम जो अवेलेबल शेड्यूल ऑफ रेट होता है उस रेट से मल्टीप्लाई करके हम उसकी एग्जैक्ट कॉस्ट निकालते हैं। बहुत ज़्यादा डिफ़र नहीं होना चाहिए हमारी प्रोबेबल कॉस्ट और Detailed जो हमारी एग्जैक्ट कॉस्ट होगी उसमें थ्री टू फाइव परसेंट का डिफरेंस होना चाहिए, इससे ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इसको बनाने के लिए हमारे पास क्या-क्या हमें रिक्वायर्ड होता है जब हम Detailed estimate बनाते हैं। तो Detailed estimate बनाने के लिए हमारे पास प्रॉपर उस प्रोजेक्ट की पूरी रिपोर्ट होनी चाहिए, Detailed ड्राइंग्स होनी चाहिए सारी। उस रिपोर्ट में जनरल स्पेसिफिकेशन, Detailed स्पेसिफिकेशन होने चाहिए, सारी ड्राइंग्स लगी होनी चाहिए, जैसे लेआउट प्लान्स हो गए, एलिवेशन, सेक्शंस, Detailed ड्राइंग्स, है ना। सेक्शंस में भी सेक्शनल व्यूज़ होने चाहिए सारे, ठीक है, मतलब लेफ्ट राइट साउथ नॉर्थ इस टाइप के सारे व्यूज़ होने चाहिए। फिर सारी कैलकुलेशन डिज़ाइन की, like beam, slab, roof, column, इन सब की क्या होनी चाहिए, कैलकुलेशंस होनी चाहिए, फाउंडेशन के लिए कैलकुलेशंस होनी चाहिए सारी। Then most important schedule of rate होना चाहिए जिससे कि हम कॉस्ट निकालने वाले हैं, ठीक है। अब स्पेसिफिकेशन, जनरल और Detailed स्पेसिफिकेशन क्या होते हैं वो हम आगे समझेंगे जब हम इसका कोई न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, ठीक है, तो वहाँ पे ज़्यादा ईजिली समझ में आ जाएगा। तो ये वही है जो डाटा हमें रिक्वायर्ड होता है Detailed estimate बनाने के लिए। Then next है रिवाइज्ड estimate, है ना, रिवाइज्ड estimate या फिर रिवाइज्ड कॉस्ट estimate भी बोल सकते हैं। तो इस estimate को बनाने की ज़रूरत हमें कब पड़ेगी, तो यहाँ पे तीन मेजर पॉइंट्स हैं जो कि हमने पॉइंट आउट किए हैं कि जब हमारा जो Detailed estimate हमने पर मांग मतलब बनाया है और जिससे हमने टेक्निकल सैंक्शन लिया हुआ है, उसमें जो हमारी कॉस्ट थी और जब एक्चुअल हम एग्जीक्यूशन कर रहे थे तो कुछ मार्केट रेट्स की वजह से या लेबर्स की वजह से अनप्रिवेलिंग जो कंडीशंस थी, प्रिवेलिंग कंडीशंस की वजह से क्या हुआ कि हमारा जो कॉस्ट है वो इंक्रीज़ हो गया। कितना, पाँच परसेंट या पाँच परसेंट से ज़्यादा, जो कि हमने Detailed प्रोबेबल मतलब estimate किया था, Detailed estimate में जो हमने टोटल कॉस्ट निकाली थी उस टोटल कॉस्ट से ज़्यादा हो गया है, पाँच या पाँच परसेंट। तब उस केस में हमें क्या करना पड़ेगा, फिर से उस estimate को रिवाइज बनाना पड़ेगा, डबल से बनाना पड़ेगा और उसमें हमें मेंशन करना पड़ेगा कि किन रीजंस की वजह से जो कॉस्ट है वो इंक्रीज़ हुई है, ठीक है। सेकंड पॉइंट, सेकंड पॉइंट क्या है कि जब हमारा एक्सपेंडिचर्स जो होते हैं, मतलब अब हमने लिया था ना, दो सैंक्शंस लिए थे, पहला हमारा एडमिनिस्ट्रेटिव था, दूसरा हमारा टेक्निकल सैंक्शन था।
तो जब हमारा टेक्निकल सैंक्शन में जो हमने कॉस्ट शो की थी उस कॉस्ट से फाइव टू टेन परसेंट जब कॉस्ट ज़्यादा हो जाती है तो हमें रिवाइज estimate बनाना है। अब इन केस वो फाइव परसेंट से ज़्यादा मतलब टेन परसेंट हो गई है, टेन परसेंट से ज़्यादा एक्सीड हो गई है, तो फिर हमें क्या करने पड़ेगा, एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल के लिए भी जाना पड़ेगा। मतलब फिर हमें फिर से एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल लेना पड़ेगा, फिर से टेक्निकल सैंक्शन पड़ेगा लेना पड़ेगा, देन फिर हम एग्जीक्यूट करेंगे उस वर्क को, ठीक है। तो इस तरह हमें रिवाइज estimate बनाने की ज़रूरत पड़ेगी। एंड साथ ही साथ क्या होगा कि जब हमारा रिवाइज estimate हम बना देंगे तो उसमें हमें दिखाना है कि किन मटेरियल्स की वजह से, डेविएशंस की वजह से, क्या रीज़न्स है जिसकी वजह से वो कॉस्ट इंक्रीज़ हुई है, उसका पर्पस क्या था, है ना, वो हमें उसमें अटैच करना है उसके साथ, तो हमें फिर सैंक्शन मिलेगा, ठीक है। तो ये हमारा रिवाइज estimate होता है। देन नेक्स्ट होता है सप्लीमेंट्री estimate. सप्ली सप्लीमेंट्री estimate में क्या होता है कि यदि आपका जो एक्चुअल वर्क है, मतलब जो ओरिजिनल आपका वर्क चल रहा था जिसका एग्जीक्यूशन लगभग हाफ कंप्लीट हो चुका था उसका कंस्ट्रक्शन, अब क्या हो रहा है कि उसके बाद जो ओनर है या फिर जो भी आपके क्लाइंट है उन्होंने उसमें कुछ एडिशन या सब्ट्रैक्शन करने को बोल दिया है। मीन्स कि उन्होंने बोल दिया या तो कोई एक्स्ट्रा एक रूम बनाना है या तो उस किसी एक रूम को कम करना है, हटाना है वहाँ से, मतलब उसका नहीं बनाना है वहाँ पे रूम। तो क्या होगा, ये एडिशन या सब्ट्रैक्शन की वजह से क्या होगा कि कॉस्ट में भी एडिशन या सब्ट्रैक्शन होगा, तो वो भी हमें estimate में शो करना पड़ेगा। तो उसके लिए हमें फिर से यदि एडिशन हो रहा है तो क्या एडिशन हो रहा है उस पर्टिकुलर रूम का हमें Detailed ड्राइंग और estimate बना के हमारे ओरिजिनल estimate के साथ अटैच करके फिर से सैंक्शन लेने जाना पड़ेगा। इन केस यदि सब्ट्रैक्शन हो रहा है कुछ आइटम का तो उस आइटम का सब्ट्रैक्शन के लिए फिर उस आइटम की अलग से ड्राइंग, उसका पूरा estimate करके हमें ओरिजिनल estimate के साथ अटैच करके फिर वहाँ पे हमें अप्रूवल के लिए जाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये होता है हमारा सप्लीमेंट्री estimate. सप्लीमेंट्री estimate बहुत बार आ, मतलब तो सप्लीमेंट्री और रिवाइज्ड estimate में डिफरेंस पूछ लिया जाता है एग्जाम में बहुत बार। तो यहाँ पे देखा जाए तो हम एक पॉइंट में बोल सकते हैं कि जब हमारी कॉस्ट डिफर कर रही हो किस वजह से, वहाँ की प्रिवेलिंग कंडीशंस की वजह से, मटेरियल और लेबर और कुछ भी रीजंस होता है, एक्स वाई जेड रीज़न हो सकता हो सकता है जिसकी वजह से कि कॉस्ट वेरी कर रही है, राइज कर रही है या कम हो रही है, तो हमें रिवाइज estimate बनाना पड़ेगा। बट जब हमने ओरिजिनल प्रोजेक्ट में कुछ चेंजेस कर दिए, एडिशन या सब्ट्रैक्शन किए हैं कुछ आइटम्स में, तो क्या होगा, हमें सप्लीमेंट्री estimate बनाना पड़ेगा। तो ये एक मेन पॉइंट हो गया जिससे जो कि हम इजीली याद रख सकते हैं, ठीक है। फिर दोनों का कॉम्बिनेशन भी हो सकता है, सप्लीमेंट्री एंड रिवाइज estimate दोनों आप साथ में भी कर सकते हो ना, कि इनके वहाँ पे आपके रेट्स की वजह से आपकी कॉस्ट चेंज हो रही है मार्केट रेट की वजह से, एंड आपने अपने ओरिजिनल प्रोजेक्ट में भी कुछ एडिशन और सब्ट्रैक्शन की है, तो आपने एक प्रोजेक्ट में दोनों चीज़ें कर ली, तो फिर क्या करना पड़ेगा आपको, दोनों estimate बना के अटैच करके और फिर से अप्रूवल के लिए जाना पड़ेगा, ठीक है। Then last one is annual repair and maintenance. Annual repair and maintenance नाम से ही समझ में आ रहा होगा कि जब आपका प्रोजेक्ट बन रहा होता है तो वो सर्टेन कुछ उसका लाइफ पीरियड होता है और उस लाइफ पीरियड तक उसको सस्टेन कराने के लिए हमें उसकी प्रॉपर टाइम टू टाइम रिपेयर और मेंटेनेंस उसको लगाना पड़ता है, ठीक है। तभी वो क्या करता है, अपनी लाइफ से ज़्यादा टाइम तक रहता है, ठीक है। तो हर प्रोजेक्ट की कुछ लाइफ होती है, लाइफ साइकिल होता है। तो जैसे कि हम बिल्डिंग की बात करें, हम कोई भी स्ट्रक्चर बिल्डिंग की बात कर रहे हैं, रेसिडेंशियल हो, कमर्शियल हो, कुछ भी हो, तो उसका टाइम टू टाइम हमें जैसे वाइट वॉशिंग है, पेंटिंग है, माइनर रिपेयर वर्क्स है, वाटर सप्लाई, सैनिटरी पाइपलाइंस है, उनकी चेक करना, उनको रिपेयर करना, है ना। तो उनको चेंजेस चेंज करना, इलेक्ट्रिक लाइन हो गई, इनको चेंज करना, तो ये सारी चीज़ें कहाँ पे आएगी, एनुअल रिपेयर एंड मेंटेनेंस में। जनरली हो सकता है आप एनुअली करो, आप उसको मंथली भी कर सकते हो, आप उसको इंटरवल में भी कर सकते हो कि आप हर तीन साल में, हर चार साल में, हर पाँच साल में ऐसे करके कर सकते हो। उम्मीद है आप लोगों को Estimation एंड Costing से रिलेटेड जो वीडियो हमने बनाए हैं पार्ट वन एंड पार्ट टू में, आप लोगों को पसंद आया होगा, समझ भी आया होगा। इन केस कोई भी क्वेरी रह जाती है, समझ नहीं आया हो, तो आप उसको चैट बॉक्स में डाल दीजिए। Thank you.